तो स्वागा थे आप सब का हमारे यूटूब चैनल में तो आज में बात करने जा रहा हूं कार्बन और यू kind कर आनी कि कार्बन के योगी को ऑनंतों के बारे मेंट के योगी से पशेत्थ चो झा समव कि कबात करंगे जैसे द कॉम करने तक को कार्बन योगlair काुलंत first तो मेथेन के बारे में बात करेंगे जो ये मेथेन होता है हमने पढ़ा था C यानि H2 यन प्लस 2 ये हम पढ़े थे ये क्या हमारा था इलकेन था इलकेन था और इलकेन में हम अगर एक रखते हैं C का एक होगा और H कितना होगा एक एक रखते हैं तो हमारा जो आता है वही क्या होता है हमारा वह होता है हम लिक सकते हैं यह हलकेन स्रहणी का पृथम सदस्द्ध स्थ से क्या कहते हैं क्या कहता है साल पहले प्रिथविः कम थी तो बहुत सारे पाधे जीवजन्तु जो थे प्रिथविए कि प्रिछ्ट है अधिक के तार्पारिक तो वहीन ही डेजर कि टीफिक के नीचे व्हाल प्रिपन होती तो इसलिए इसन船 मेर्थ संसी कहते हैं के या यह क्यांевой कि शुटया है और शूचान को ऊस्वर इसके बारे मेथिल आयोडाइट से किस प्रकार से प्राप्त करेंगे यह हम देखेंगे अगर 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 को भड़ दिया घाए तो इसके जगा पर लगा दिया जाए तो इसे प्रकार से प्राप्त करेंगे Methyl iodide की Kiriha Methyl Ch3I Methyl iodide की Kiriha किसकी उपस्थिती मे Su К殺per के उपस्थिती मे Hydrogen कराने पर Methyl alcohol Oh sorry क्या बनता है Methyl помог अब देखा जाए अब देखो तो यहां पर अब हमारा हो क्या रहा है I हमारा कहा गया तो हम लगा सकते हैं यहां पर देखा जाए तो क्या होगा कि आई यह होगा देखो सी सी एच कितने हैं एक यहां और दो चार है और आई जो हमारा होता है है लोजन होता है तो क्लोरीन के केकिनला परमांक 17 होता है तो mm को श्युक्राण होता है तो कि और बंद और खरेगा और जो लेगा तो यह बन जाएगा हमारा एच आई अब यहां पर देखा जाए तो हर्डोजन कितने बार प्रयोग में आया है पांच बार प्रयोग में आया है तो यहां पर हम क्या करेंगे दो कर देंगे बैलन्स हो जाएगा कितना पांच और तीन दो पांच तो इस प्रकार से हमार यह उपस्थिति क्या होता है उत्परे रख होता है और इसका क्या नाम है मेथें और यह हमारा हो गया और यह हाइडोजन तो इसमें क्या होता है प्रियोक सालामन सोडियम मेथेंग निर्जल सोडियन acid, यहनि कि CH3, COO, यहन्ने, इसका सूत्र होता है sodium acid का, निर्जल sodium acid, यहन्ने OCH से soda lime भी कहते हैं, और sodium hydroxide भी कहते हैं, इसकी क्रिया कराने पर हमें क्या बनता है, इसकी क्यों प्रियोग साला में निर्जल सोडियम एसीटेट को सोडा लाइम और ये निर्जल सोडियम एसीटेट इसे घर्म करते हैं तो क्या बनता है मेथेन बनता है देखो, यहां पर से CH3 और यहां से 1H, मिल जाएगा तो बन जाएगा CH4, ठीक, अब यहां पर से हमें क्या है, कि यह हमारा खतम हो गया, और यह भी हमारा खतम हो गया, तो दो यन्ने है, तो लिख दिनगे यन्ने 2, जहां से देखना, एक सी है तो सी लिखे और दो ओ यहां और एक ओ यहां तो मिलके बन गया क्या तीन ओ इस प्रकार से हमारा यह हो गया तो इसे कहते हैं सोडियम कार्बोनेट है आप लिखने रहें तो सोडियम कार्वोनेट होता है इसका नाम तो क्या करें नेशल सोडियम एस्टेट को सोडा लेम के साथ गर्म करने पर मैथल मैथेन बनता है तो यह हम लिख सकते हैं और आप रियक्सन समझ लीजिए बाकि जो है लिख तो बहुत आसानी से समझ कर सकते हैं लेकिन अगर रियक्शन आप समझेंगे तो वही वही चीज़ लिखना रहता है तो रियक्शन बहुत अच्छे से समझो एलकिल हैलाइड से बनाना है तो एलकिल हैलाइड मतलब होता है हमारा CH3Cl ठीक अलकिल हालाइड के एलकि उपस्थिती में जब अप्चैन करेंगे तो देखो यहां पर से वही होगा तो क्या होगा CH4 हो जाएगा ठीक अलब बचा है और अब देखो ध्यान से तो चीज़ और क्या चीज़ अकेले तो बनेगा नहीं तो यहां पर क्या होगा कि बनेगा यहां पर हमारा यहां पर एक हाड्रोजन है और यहां पर देखा जाए तो चार है तो यहां पर हम दो कर देंगे यह तिन दो पांच यहां पर चार एक पांच तो इस प्रकार से होगा तो क्या होगा कि अल्किल हैलाइड के आप चैन द्वारा क्या करते हैं अल्किल हैलाइड के अप चैन द्वारा क्या प्राप्त करते हैं मेथेन प्राप्त होता है और मेथेन के साथ यह आप लिख सकते हैं कि हल भी प्राप्त होता है हल मतलब हाड्रो हाड्रोजन हाड्रोजन प्लोराइड हा क्षिच अ-धं को क्षिच विद्स लेका रहे हैं इसे हमना हिए करते हैं यह है कि अधंद यह प्लॉórीन प्लॉर конц ब्रोमीन आयोडी यह हमारे जो होते हैं यह हाइलाइट होते हैं इसलिए कहते हैं इसको हैलाइड एल्किल हैलाइट कह रहे हैं इसलिए तो अब यह हुआ आप देखेंगे हम भौत एकुट